हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं BPSCteacher के DOCUMENTSVERIFICATION को लेकर। तो आप सभी लोग बताएं कि कल यानी 4 सितंबर 2023 से BPSCteacher का जो है आपका DOCUMENTSVERIFICATION स्टार्ट है। देखिए DOCUMENTSVERIFICATION में कुछ आपका इस तरीके का स्टेटस या फिर टैग समझ सकते हैं जो आपका दिया जा रहा है, जैसे आपका वेरीफाइड हो या फिर जो है आपका नॉट वेरीफाइड हो या फिर जो है आपके यहाँ पर पार्शियली वेरीफाइड हो। देखिए इसको लेकर काफी ज्यादा जो है आपका यहाँ पर संशय बना हुआ है कि क्या ऐसी कंडीशन में हमारे रिजल्ट पर रोक लगेगा या फिर जो है हम लोग यहाँ पर शिक्षक भर्ती से बाहर हो जाएंगे या फिर जो है हमारे ओएमआर शीट चेक नहीं होगा। इसको लेकर यहाँ पर बात करेंगे। बाकी सबसे बड़ा कंफ्यूजन ये होगा कि हमें पता कैसे चलेगा कि हम हमारा DOCUMENTSVERIFIED हो या फिर नॉट वेरीफाइड हो या फिर जो है आपके पार्शियली वेरीफाइड है, इसको लेकर बात करेंगे। एक और आपका सबसे बड़ा कंफ्यूजन है कि क्या जो आपका DOCUMENTSVERIFICATION हो रहा है, क्या DOCUMENTSVERIFICATION में क्या कुछ कैंडिडेट को बाहर भी जो है आपका किया जा रहा है, इसको लेकर बात करेंगे। और बेसिकली यहाँ पर यह भी देखेंगे कि कैसे जो है आपका BPSCteacher का DOCUMENTSVERIFICATION जो है आपका किया जा रहा है, ताकि जो अभ्यर्थी अभी तक DOCUMENTSVERIFICATION में नहीं गए हैं, आगे आने वाले टाइम में आप जाएंगे तो आपको पता चल जाएगा कि कैसे आपको जो है DOCUMENTSVERIFICATION में जाना है। और बाकी जो बीपीएससी पीआरटी के कैंडिडेट हैं, नॉर्मल सी बात है आपको काफी ज्यादा यहाँ पर बेनिफिट मिलेगा, ताकि आप पहले से ही जान जाएंगे कि DOCUMENTSVERIFICATION आपका कैसे किया जा रहा है और कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स लेकर जाना है, ताकि वहां पर कोई दिक्कत ना हो। बाकी यहाँ पर न्यूज़पेपर का कटिंग है, इसको भी आप यहाँ पर देख सकते हैं कि सर्टिफिकेट में मिलान न होने पर नॉट वेरीफाइड जो है आपका यहाँ पर टैग या फिर स्टेटस जो है आपका दिया गया है। तो एक एक करके सभी सभी चीज़ को हम यहाँ पर जो है वो देख लेते हैं। जो कुछ भी आपका कंफ्यूजन होगा, जो कुछ भी आपका डाउट होगा, उन सभी चीज़ों को जो है हम यहाँ पर जो है वो लिए हैं और एक एक करके हम यहाँ पर जो है जल्दी से जो है आपके देख लेते हैं। देखिए आगे हम यहाँ पर बात करेंगे, उससे पहले बता दें कि यदि आप इस प्लेटफॉर्म पर नए होंगे तो Right to Education Sonbhadra को आप सब्सक्राइब जो है कर लीजिएगा। देखिए कल से जो है आपका BPSCteacher का DOCUMENTSVERIFICATION स्टार्ट था, जो कि आज आपका दूसरा दिन है, जो कि आज के न्यूज़पेपर में यहाँ पर दो आप कंडीशन यहाँ पर देख सकते हैं। पहला यहाँ पर है कि सर्टिफिकेट मिलान न होने पर नॉट वेरीफाइड, और दूसरा यहाँ पर पता न मिल, मिल पाने के कारण लौटी महिला अभ्यर्थी, मतलब इनका DOCUMENTSVERIFICATION नहीं हुआ। अब यहाँ पर पहला वाला यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर बेसिकली मैटर है, ये आपका मुजफ्फरपुर का न्यूज है। यहाँ पर यह है कि जो कैंडिडेट है रेणु इनका नाम है, तो ये क्या कि BPSCteacher का फॉर्म भरते टाइम जो भी प्रमाण पत्र है और जो भी यहाँ पर इनका बीएड का अंक पत्र वगैरह है, सभी चीज जो है इनकी तरफ से अपलोड किया गया। लेकिन जो यहाँ पर DOCUMENTSVERIFICATION जो अधिकारी यहाँ पर कर रहे थे उनकी तरफ से यहाँ पर कहना है कि आपका यहाँ पर पीडीएफ में जो है कुछ भी यहाँ पर जो है आपका अपलोड नहीं है। ऐसे कंडीशन में यहाँ पर क्या है कि इनके तरफ से मतलब जो अधिकारी हैं जांच अधिकारी, उनके तरफ से यहाँ पर नॉट वेरीफाइड के श्रेणी में जो है ये महिला अभ्यर्थी को जो है आपका रखा गया है। बाकी डिटेल में हम नीचे बात करेंगे। और यहाँ पर दूसरा यह है कि जैसे यहाँ पर देखिए ये कैंडिडेट है, मतलब यहाँ पर मैरिड है, मतलब यहाँ पर क्या है कि शादीशुदा महिला है, इनका आवासीय पता कुछ और है और इनका आधार कार्ड पे पता जो है कुछ और है। और फॉर्म भरते टाइम क्या है कि इनके तरफ से आधार कार्ड का डिटेल जो है वो सबमिट नहीं किया गया था, मतलब आधार कार्ड के अलावा कुछ और ये जो है आईडी लगाकर अपना BPSCteacher का फॉर्म जो है वो सबमिट की थी। तो इसलिए ऐसी कंडीशन में इनका दिक्कत हो गया कि ये जो है DOCUMENTSVERIFICATION के लिए मुजफ्फरपुर में गई तो वहां पर जो है मना कर दिया गया कि यहाँ पर जो है आपका DOCUMENTSVERIFICATION नहीं होगा, क्योंकि जो आपका आवासीय पता है यहाँ का नहीं है कहीं और का है, और जो आपका आधार कार्ड है उसमें उसका भी पता जो है वो आपका यहाँ का नहीं बल्कि कहीं और का है, और जो आपने फॉर्म भरा उस फॉर्म में जो है आपने आधार कार्ड का डिटेल या फिर आधार कार्ड जो है आप यहाँ पर सबमिट नहीं की, तो इसलिए इनको बिना वेरिफिकेशन के ही जो है वापस लौटना पड़ा। तो लेकिन ये ध्यान रखिएगा कि ये मतलब इनको दिक्कत नहीं होगा, ये इनका जो आवासीय वाला पता होगा वहां पर जाकर जो है ये DOCUMENTSVERIFICATION करा लेंगे, कोई यहाँ पर दिक्कत नहीं होगा। आगे हम यहाँ पर बात करेंगे DOCUMENTSVERIFICATION को लेकर कि आपका DOCUMENTSVERIFICATION कैसे जो है आपका हो रहा है, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं।
इसी तरीके से जो है आपका डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होगा। हालाँकि कहीं पर और अच्छे तरीके से व्यवस्था है और कहीं पर इसी तरीके से आपका भीड़ भड़का वाला व्यवस्था है। देखिए ये जो आपका डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन है बेसिकली जो है आपके ऑनलाइन यहाँ पर जो है आपका किया जा रहा है। देखिए यहाँ पर जो आपके मतलब यहाँ पर देख सकते हैं जो डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन वाले होंगे वो यहाँ पर अधिकारी बैठेंगे जो ऑनलाइन लैपटॉप लेकर बैठे रहेंगे। उसके जस्ट बगल में जो आप कैंडिडेट होंगे जब आपका डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होगा तो आपको वहीं पर जो है वो रहना है। बेसिकली यहाँ पर इसे आप डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन नहीं कर सकते हैं, बल्कि जो आपका BPSC TRE का आपने फॉर्म सबमिट किया है उसका आप मिलान जो है यहाँ पर कर सकते हैं कि एक तरीके से आपका मिलान जो है आपका किया जा रहा है। और यहाँ पर मिलान जो आपका ओरिजिनल मार्कशीट या फिर सर्टिफिकेट जो आपका दस्तावेज है उससे जो है आपका यहाँ पर जो ऑनलाइन जो भी यहाँ पर जिनकी ड्यूटी लगी रहेगी वो यहाँ पर आपके ओरिजिनल से चेक करेंगे। और यहाँ पर जो भी आपने BPSC TRE का फॉर्म ऑनलाइन भरते टाइम आपने वहाँ पर डाला था उसको यहाँ पर कंप्यूटर में देखेंगे और उसके जस्ट बगल में जो आपका ओरिजिनल मार्कशीट या फिर सर्टिफिकेट या फिर जो आपका दस्तावेज है उससे जो है आप यहाँ पर इनके तरफ से जो है आपका मिलान यहाँ पर किया जाएगा। और मिलान होने के बाद यहाँ पर दो सेट में जो है आपका जमा किया जाएगा, जो भी आपका दस्तावेज होगा, जो दो सेट में आपने यहाँ पर जीरोक्स लगाकर जो है आपने लिया होगा उसको जमा कर देंगे और जो आपका ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स होगा उसे आप अपने साथ अपने घर जो है आपको लेकर आना है। तो बेसिकली इसी तरीके से जो है आपका डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन जो है आपका हो रहा है। अब यहाँ पर आगे जो आपका डाउट है डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन को लेकर कि क्या किसी मतलब कोई अभ्यर्थियों को बाहर भी किया जा रहा है, तो देखिए सिर्फ और सिर्फ फर्जी अभ्यर्थियों को यहाँ पर बाहर किया जा रहा है। अब आप सोचेंगे कि फर्जी अभ्यर्थी यहाँ पर कैसे होंगे, तो देखिए वो यहाँ पर गलत तरीके से अपना डॉक्यूमेंट जो है अपलोड किए होंगे या फिर जो है उनका फर्जी जो है दस्तावेज है मतलब ओरिजिनल वो नहीं दे रहे हैं, फिर ओरिजिनल जो है और जो अपलोड किए हैं उसमें जो है वो आपका काफ़ी ज़्यादा बदलाव है और वहाँ पर वो पकड़े जाते हैं, तब ऐसी कंडीशन में जो है वो यहाँ पर फर्जी कैंडिडेट जो है माने जाएंगे। अब यहाँ पर जैसे आपने मान लीजिए कि BPSC TRE का फॉर्म आप किसी भी तरीके से भरते हैं, मतलब आप गलत भी भरे हैं सही भी भरे हैं या फिर कुछ भी आप वहाँ पर मार्कशीट की जगह सर्टिफिकेट अपलोड कर दिए हों या फिर सर्टिफिकेट की जगह कुछ और अपलोड कर दिए हैं, तो भी आपका यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होगा। ऐसा नहीं कि आप लोगों को यहाँ पर बाहर जो है किया जाएगा। कोई भी कैंडिडेट किसी भी तरीके से BPSC TRE का मतलब फॉर्म जो है भर दिया है, आप लोगों को यहाँ पर बाहर नहीं आना है, बल्कि आप लोगों का डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होगा। लेकिन ध्यान ये भी रखना है कि डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होगा तो उसमें जो आपका स्टेटस है या फिर जो आपका टैग है इस तरीके से जो है आपका दिया जाएगा, जैसे आपका वेरीफाइड हो या फिर not verified हो या फिर जो है आपके यहाँ पर पार्शियली वेरीफाइड हो। देखिए यहाँ पर वेरीफाइड का मतलब यह है कि जैसे आपने वेरीफाइड का मतलब जैसे वहाँ पर जाँच किया जाएगा तो जाँच किया जाएगा तो जो आपका एक एक नंबर है वो यहाँ पर जो है आपका डाला जा रहा है और जो आप लोग BPSC TRE का फॉर्म भरे हैं उससे यदि आपका मैच हो गया, जैसे मैच का मतलब यह है कि जैसे हम यहाँ पर बता रहे हैं, जैसे मेरा टेंथ का जो यहाँ पर बोला गया था सर्टिफिकेट नंबर, यदि हमने टेंथ का सर्टिफिकेट नंबर BPSC TRE का फॉर्म भरते टाइम जो हमने डाला है और वहाँ पर वेरिफिकेशन कराते टाइम जो हमारा टेंथ का सर्टिफिकेट नंबर होगा जो ओरिजिनल सर्टिफिकेट है उसमें यदि दोनों मैच कर गया तो ये हो गया आपका वेरीफाइड। उसी तरीके से मान लीजिए जो हमारा टेंथ का नंबर हो परसेंटेज, हमने यदि संतानवे परसेंट डाला है और वहाँ पर हमारे ओरिजिनल रिजल्ट में संतानवे परसेंट है और दोनों यहाँ पर मैच कर गया तो ये हो गया आपका वेरीफाइड। उसी तरीके से हर एक चीज़ जो है आपका नंबर होगा, नाम होगा, फादर नेम होगा, आपका एड्रेस होगा या फिर जो कुछ भी है यदि वहाँ पर डाला गया कैंडिडेट मतलब जो डॉक्यूमेंट्स जांच अधिकारी हैं उनके तरफ से और ओरिजिनल से हमारा मैच कर गया, कुछ भी यहाँ पर दिक्कत नहीं है, तो वो हमारा यहाँ पर आ जाएगा वेरीफाइड। और वेरीफाइड का मतलब वेरीफाइड हो गया।
तो आपको यहाँ पर किसी भी तरीके का जो है आपका दिक्कत नहीं है। अब आगे आते हैं यहाँ पर जो आपका नॉट वेरीफाइड. तो नॉट वेरीफाइड का मतलब यह है कि जो आपका सत्यापित है वो यहाँ पर उसकी पुष्टि जो है वो आपकी नहीं हो पा रही है। मतलब यहाँ पर क्या है कि पुष्टि न होने का मतलब और नॉट वेरीफाइड की श्रेणी में आप जा रहे हैं, इसका मतलब यह है कि जो आप लोग BPSC teacher का फॉर्म भरते टाइम आपने अपना डॉक्यूमेंट्स जो अपलोड किया था वो यदि आप मान लीजिए आपके आपका डॉक्यूमेंट्स धूमिल हो या फिर जो है आपका डॉक्यूमेंट्स सादा हो। सादा होने का मतलब यह है कि जैसे आपने टेंथ का रिजल्ट आपने अपलोड किया और टेंथ के रिजल्ट में आपका होगा तो उसमें हर एक चीज़ जो है आपका लिखा रहेगा, लेकिन अपलोड करते टाइम वो जो है आपका सादा हो, मतलब वो जो उसका साइज होता है कम करने के चक्कर में जो है आपका सादा हो गया, या फिर जो आपने अपलोड किया वो आपका अपलोड तो है, टेंथ का ही रिजल्ट अपलोड है, लेकिन वो अपलोड जो है आपका धूमिल है। धूमिल होने का मतलब वो कुछ ही नहीं उसमें दिख रहा है, आपका नाम भी नहीं दिख रहा है, आपका स्कूल का नाम भी नहीं दिख रहा है, डेट ऑफ बर्थ भी आपका नहीं दिख रहा है, कितना आपके टोटल नंबर है वो भी आपका नहीं दिख रहा है, जो आपका सर्टिफिकेट या फिर मार्कशीट नंबर वगैरह होते हैं कुछ भी आपका नहीं दिख रहा है। तो ऐसे कंडीशन में आप जो है नॉट वेरीफाइड के श्रेणी में जो है आएंगे। और इसके अलावा मान लीजिए कुछ और आपने डॉक्यूमेंट्स अपलोड किया हो, हर एक चीज़ का आपने डॉक्यूमेंट्स अपलोड किया हो और वो यदि डॉक्यूमेंट्स आपका सादा हो या फिर जो है आपका धूमिल हो या फिर यहाँ पर है, है कि कुछ मतलब कोई और का जो है आप डॉक्यूमेंट्स अपलोड कर दिए। जैसे वहाँ पर पूछा गया था कि आप टेंथ का डॉक्यूमेंट जो है अपलोड करिए और वहाँ पर जो साइबर कैफे हो या फिर अपने तरफ से पता चले कि वहाँ पर आप अपने टेंथ का नहीं अपलोड किए बल्कि किसी और का अपलोड कर दिए या फिर टेंथ के जगह पर ट्वेल्थ का अपलोड आप डॉक्यूमेंट्स कर दिए, तो ऐसे कंडीशन में जो है आपको नॉट वेरीफाइड के जो है उस श्रेणी में रखा गया है। अब यहाँ पर एक आता है आपकी पार्शियली वेरीफाइड। देखिए पार्शियली वेरीफाइड का मतलब यह है कि आपका मतलब यहाँ पर जो आपका वेरीफाइड है वो आपका आंशिक रूप से, आंशिक रूप से, आंशिक रूप का मतलब यह है कि कुछ हद तक जो है आपका सही है। कुछ हद तक का सही का मतलब मान लीजिए आपका कुछ डॉक्यूमेंट सही है, वेरीफाइड है, और कुछ जो है आपका यहाँ पर डॉक्यूमेंट जो है वो नॉट वेरीफाइड है। तो इसका मतलब यह है कि आप आंशिक रूप से मतलब आंशिक रूप से सत्यापित में आएंगे कि कुछ आपका सही है, कुछ जो है आपका सही नहीं है। अब यहाँ पर जो आपका इसके अलावा जो आपका डाउट होगा कि क्या ऐसी कंडीशन में मतलब हमारा जो नॉट वेरीफाइड हो या फिर जो हमारा पार्शियली वेरीफाइड हो तो क्या हमारा ओ एम आर सीट जो है वो चेक होगा या फिर जो है हम यहाँ पर शिक्षक भर्ती से बाहर होंगे या फिर जो है हमारा रिजल्ट आएगा फिर नहीं आएगा, रोक लगा दिया जाएगा। तो देखिए बेसिकली ये जो आपका डिपेंड करता है, ये आपका डिपेंड करता है बीपीएससी के ऊपर, मतलब बीपीएससी के जो चेयरमैन है अतुल प्रसाद जी उनके ऊपर। और जहाँ तक मेरा विश्वास है कि आप लोगों को मतलब यहाँ पर नॉट वेरीफाइड और पार्शियली वेरीफाइड में जो अभ्यर्थी यहाँ पर आए हैं तो मुझे लगता है कि आप लोगों को यहाँ पर जो आपका ओ एम आर सीट हो या फिर रिजल्ट हो इससे जो है आपको बाहर नहीं किया जाएगा, बल्कि यहाँ पर क्या है कि जिस तरीके से चेयरमैन है अतुल प्रसाद जी उनके तरफ से जिस तरीके से वो मतलब कैंडिडेट का सपोर्ट करते हैं या फिर हर एक चीज़ को लेकर वो यहाँ पर करेक्शन करने का मौका देते हैं या फिर सही रास्ता दिखाते हैं या फिर एक तरीके से आपको अवसर दोबारा देते हैं, तो उसके हिसाब से जहाँ तक मेरा मानना है कि आप लोगों को यहाँ पर बाहर जो है वो नहीं किया जाएगा, बल्कि आप लोगों को सुधार करने का मौका जो है वो दिया जाएगा। सुधार करने का मौका ये नहीं है कि आप लोगों को फिर बुलाया जाएगा, बल्कि आप लोगों का यहाँ पर रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। और रिजल्ट जारी होने के बाद जब आप लोग ज्वाइनिंग पाते हैं, ज्वाइनिंग से पहले जो आपका डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होता है, जो आपका डॉक्यूमेंट्स विभाग में मतलब आपका यूनिवर्सिटी या फिर जो आपका बोर्ड होता है वहाँ पर आपका वेरिफिकेशन के लिए भेजा जाता है, तो उस टाइम पे आपका हर एक चीज़ जो है डॉक्यूमेंट्स जमा करा लिया जाएगा। हो सकता है कि उसके साथ आपका एप्लीकेशन हो या फिर एफिडेविट वगैरह हो, उससे आपका जमा कराने के बाद आप लोगों को यहाँ पर वेरिफिकेशन में जो है आपका हो जाएगा और आप लोगों को यहाँ पर ज्वाइनिंग वगैरह जो है आपका हो जाएगा। बाकी नॉर्मल सी बात है, हर एक चीज़ जो है आपका बीपीएससी के ऊपर डिपेंड करता है कि जो नॉट वेरीफाइड वाले हैं या फिर जो पार्शियली वेरीफाइड वाले हैं इनके साथ जो है आपका क्या करना है। बाकी यहाँ पर देख सकते हैं जिनके साथ इस तरीके का मैटर जो है आपका हुआ है।
नॉर्मल सी बात है, ये बीपीएससी की तरफ से ही गलती है, क्योंकि जैसे यहाँ पर जो आपने अपलोड किया फिर जो कुछ भी दस्तावेज, यदि मान लीजिए दस्तावेज अपलोड करने के बगल में आपका देखने का मतलब वहाँ पर ऑप्शन होता है कि आप जो अपलोड किए उसे आप चेक कर लीजिए, तब ऐसी कंडीशन में किसी के साथ भी जो है आपका दिक्कत नहीं होता। BPSCteacher के फॉर्म में क्या था कि जो कुछ भी आप दस्तावेज या फिर डॉक्यूमेंट्स अपलोड किए फिर उसे आप देख नहीं पाएंगे कि आपने सही अपलोड किया, वो वहाँ पर अपलोड होने के बाद दिख रहा है, फिर धूमिल दिख रहा है, फिर किसी और का अपलोड हो गया, फिर सादा अपलोड हो गया, तब ऐसी कंडीशन होता। तो यदि मान लीजिए वो गलती होता कैंडिडेट का, लेकिन ऐसा कुछ भी ऑप्शन नहीं था, आप अपलोड कर दिए तो कैसा भी अपलोड हुआ आप जो है उसे नहीं देख पा रहे थे। और यहाँ पर आप कैंडिडेट देख सकते हैं जिनका भी यहाँ पर Not Verified हुआ है या फिर जो आपके पार्शियली वेरीफाइड है, वो कैंडिडेट यहाँ पर बीपीएससी के ऑफिस में जो है गए हैं कि हमारे लिए जो है कुछ ना कुछ रास्ता निकाला जाए, ऐसा नहीं कि हम लोग को यहाँ पर शिक्षक भर्ती से बाहर जो है आपका किया जाए। तो कुछ मतलब कुछ देर बाद या फिर कुछ समय बाद या फिर जो आपका रिजल्ट वगैरह हो या फिर उसके संबंध में हो, तो यहाँ पर जो इस तरीके के कैंडिडेट हैं बाद में जो है आपका बीपीएससी की तरफ से कुछ ना कुछ अपडेट जो है आपका देखने को मिलेगा। यदि मान लीजिए यहाँ पर कुछ मतलब इस तरीके का ऑप्शन होता कि अनवेरीफाइड, अनवेरीफाइड का मतलब यह है कि निराधार मतलब असत्यापित, मतलब पूरी तरीके से आप यहाँ पर गलत हैं। तो यहाँ पर जो अनवेरीफाइड वाले हैं एक तरीके से आप समझ सकते हैं कि फर्जी अभ्यर्थी हैं। और यदि अनवेरीफाइड आपका होता है तो इसका मतलब साफ है कि आप लोग BPSCteacher से डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन हो या फिर ओएमआर सीट हो या फिर रिजल्ट हो, मतलब यहाँ पर साफ है कि आप लोग यहाँ पर BPSCteacher से जो है मतलब शिक्षक भर्ती से आप लोगों को यहाँ पर बाहर जो है आप लोगों को यहाँ पर किया जा रहा है। तो बेसिकली यही है आपका वेरीफाइड और Not Verified और जो आपका पार्शियली वेरीफाइड है उसका यहाँ पर मैटर। और देखिए ये आपको पता कैसे चलेगा, तो वहीं पर तुरंत जो यहाँ पर जांच अधिकारी रहेंगे उनके तरफ से जो है आपका बता दिया जाएगा कि आपको यहाँ पर किस श्रेणी में जो है आपका रखा गया है, क्योंकि आपके सामने ही यहाँ पर जो है आपका डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन हो रहा है। जैसे आप यहाँ पर देखते रहे ये जो कैंडिडेट है इनका डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन हो रहा है, तो यहाँ पर ये चेक कर लेंगे कि यहाँ पर क्या है, मतलब हमारा स्टेटस मतलब वेरीफाइड है, Not Verified या फिर जो है आपके यहाँ पर पार्शियली वेरीफाइड। और देखिए यहाँ पर क्या है कि जिनका डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन अभी तक नहीं हुआ है तो आपको यहाँ पर एक तरीके से मतलब अच्छा एक रास्ता जो है मिल जा रहा है कि वहाँ पर जो आपका डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन हो रहा है वहाँ पर कैसे जो है आपके डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन किए जा रहे हैं, कौन कौन से आपको डॉक्यूमेंट्स लेकर जाना है, क्या हर एक चीज़ मैटर है, हर एक चीज़ जो है आपको अपडेट यहाँ पर मिल जा रहा है, ताकि आप डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन में जाएँ तो बहुत अच्छे तरीके से जो है आप यहाँ पर जो है वो चले जाएँ। और यहाँ पर ओरिजिनल जो है आपका डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन में जो है आपका सभी चीज़ चेक किया जाएगा और आपका ओरिजिनल जो है आपका जमा नहीं किया जाएगा, बल्कि जो आपका जीरोक्स होगा उसे जो है आपका दो सेट में जो है आपका जमा किया जा रहा है। बाकी डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन में क्या क्या आपको लेकर जाना है आप पीछे का वीडियो देखेंगे तो आपको बहुत अच्छे तरीके से समझ में आ जाएगा। बाकी जो BPSC PRT वाले हैं मतलब प्राइमरी टीचर वाले, तो आप भी यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के लिए तैयार रहिए, क्योंकि 20 से 25 के बीच में कभी भी जो है आपके डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के लिए आपको यहाँ पर बुलाया जो है वो जा सकता है। बाकी डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन में जो पीआरटी वाले होंगे आपको यहाँ पर क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लगेगा, बाकी जो अदर स्टेट के अभ्यर्थी हैं पीआरटी में उनको कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स लेकर जाना है, सभी चीज़ का वीडियो जो है हम बना दिए हैं। तो पीछे आप जाएंगे वीडियो देखने तो कल का परसों दिन का आप हर एक वीडियो जो है पा जाएंगे, तो वहाँ से आप समझ सकते हैं कि कौन कौन से आपके डॉक्यूमेंट्स जो है वो यहाँ पर लगेंगे। बाकी जो कोई भी अपडेट वगैरह होता है, इन्फॉर्मेशन वगैरह होता है, हर एक चीज़ जो है यहाँ पर इस प्लेटफॉर्म पर शेयर कर दिया जाता है। बाकी आप टेलीग्राम से भी जुड़ जाएगा। बाकी देखिए जो अपडेट वगैरह होता है, जो आपका यूट्यूब का कम्युनिटी होता है वहाँ पर आपका शेयर कर दिया जाता है। बाकी जो आपका पीडीएफ फॉर्मेट वगैरह में होता है तो वो चीज़ें जो है आपके टेलीग्राम पर शेयर कर दिए जाते हैं। तो टेलीग्राम का लिंक आपको कमेंट बॉक्स में जो है वो देखने को मिलेगा। बाकी जो यूट्यूब का कम्युनिटी है, नॉर्मल सी बात है आप इस प्लेटफॉर्म को सब्सक्राइब किए रहेंगे, सब्सक्राइब यदि आप किए हैं तो आपको हर एक चीज़ जो है पता चल जाएगा। बाकी आप भी टीचिंग एग्जाम की आप तैयारी करते हैं, किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की आप तैयारी करते हैं तो इस platform Right to Education Sonbhadra को आप सब्सक्राइब जो है कर लीजिएगा। तो देखिए इस मैटर को आप समझ गए होंगे। नॉर्मल सी बात है जिन अभ्यर्थियों को दिक्कत है वो यहाँ पर पटना कार्यालय पे मतलब जो बीपीएससी का ऑफिस है वहाँ पर ये अभ्यर्थी जो है वो चले गए हैं कि हमारे साथ जो है इस तरीके का न्याय न किया जाए, क्योंकि नॉर्मल सी बात है ये जो आपका गलती हुआ है बीपीएससी की तरफ से जो है वो आपका गलती हुआ है। यदि इन लोग को ऑप्शन मतलब देखने का ऑप्शन मिलता कि हम जो डॉक्यूमेंट्स अपलोड किए हैं उसमें जो है हमारा सही या फिर गलत गलती है, तब ऐसी कंडीशन में यदि मान लीजिए गलती होता तब अभ्यर्थी का जो है माना जाता, जो कि बीपीएससी की तरफ से फॉर्म भरते टाइम ऐसा कोई ऑप्शन नहीं दिया गया था कि आप अपना डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने के बाद उसे आप देख लीजिए कि आपका डॉक्यूमेंट्स सही है या फिर गलत है, अच्छे तरीके से क्लियर दिखाई दे रहा है या फिर जो है आपका धूमिल दिखाई दे रहा है। और यहाँ पर देखिए जो मैरिड फीमेल है उनको यहाँ पर जो आपका दिक्कत है कि हम कौन से एड्रेस पर जाकर अपना डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन कराएं। जैसे मान लीजिए आप जिस जिले के हैं उसी जिले में आपका शादी हुआ है तो कोई यहाँ पर दिक्कत नहीं है। दिक्कत कब हो रहा है कि मान लीजिए आप जिस जिले से हैं उसके अलग जो, जो आपका जिला है उस जिले में आपका शादी हुआ है, तब ऐसी कंडीशन में यहाँ पर साफ साफ बोला गया कि आपको अस्थायी पता वाले जो है वो जो है डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन कराने जाना है। बाकी अभी तक आपका डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन नहीं हुआ है तो जिस जिले में आप हैं या फिर जो आपके हस्बैंड वाला जिला हो या फिर जो आपके फादर वाला जिला हो, तो वहाँ से आप एक बार जो जहाँ पर हो रहा है डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन तो वहाँ से एक बार जो है आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, क्योंकि हर एक जो आपका डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन सेंटर है वहाँ पर जो है आपके नोडल अधिकारी जो है बनाए गए हैं, तो उससे जो है आपका पता चल जाएगा कि आपको कहाँ पर जाना है, मतलब हस्बैंड वाले जिले में या फिर जो है आपके फादर वाले जिले में, क्योंकि उसमें भी जो है अलग अलग तरीके से अभ्यर्थी जो है अपना डॉक्यूमेंट्स सबमिट किए हैं और जो आपका निवास प्रमाण पत्र है उसे आप लोग बनवाएं। कुछ लोग अपने फादर के निवास से बनवा लिए हैं, कुछ लोग अपने हस्बैंड के निवास से बनवा लिए हैं। तो ऐसे कंडीशन में आप लोगों को यहाँ पर दिक्कत होगा तो आप पहले से ही पता कर लेंगे तो आपको बहुत अच्छा रहेगा और आसानी से जो है आप लोग यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन में जा सकते हैं। बाकी यहाँ पर नॉर्मल सी बात है, आप अपना BPSC teacher का फॉर्म भरते टाइम कुछ भी आप फॉर्म भरे हैं, कुछ भी आप लोग यहाँ पर किए हैं, किसी को डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन से बाहर नहीं किया जा रहा है। बस आप लोगों का यही किया जा रहा है कि आप लोग वेरीफाइड में हैं या फिर Not Verified या फिर जो है आप यहाँ पर पार्शियली वेरीफाइड। तो ये अभी तक के लिए यही अपडेट है। बाकी जो कोई भी अपडेट होगा, इन्फॉर्मेशन होगा, उसे हम शेयर कर देंगे। मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, bye bye, take care, all the best, thank you for listening, God bless you all, thank you.